Hi friends, welcome to the desk. क्या आप जानते हैं DSP, CRPF, NCR, IS, CEO, NCC, BSF, MLA, CID, SDM, CBI, IPS, ADGP, army, DIG का full form क्या होता है? दोस्तों, अगर आप नहीं जानते हैं तो ये video आपके लिए ही है। आप इस video को अंत तक ज़रूर देखना। और हाँ दोस्तों, अगर video आपको अच्छा लगता है तो अच्छा लगने पर एक लाइक ज़रूर कर देना और video को शेयर भी कर देना। तो चलिए फिर video शुरू करते हैं। नंबर वन, डीएसपी की full form क्या है? डीएसपी का full form है डिप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। इसे हम हिंदी में पुलिस उपाध्यक्ष कहते हैं। नंबर दो, सीआरपीएफ की full form क्या है? सीआरपीएफ की full form है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। इसे हम हिंदी में कहते हैं केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। यह एक पारामिलिट्री फोर्स है जो भारत में सबसे बड़ी सेंट्रल पुलिस फोर्स है। सीआरपीएफ भारत सरकार के गृह मामलों के मंत्रालय के तहत काम करता है। नंबर थ्री, एनसीआर का full form क्या है? एनसीआर का full form है नेशनल कैपिटल रीजन। एनसीआर को हम हिंदी में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र कहते हैं। नंबर फोर, आईएएस का full form क्या है? आईएएस का full form है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस। आईएएस को हम हिंदी में भारतीय प्रशासनिक सेवा कहते हैं। नंबर फाइव, एनसीसी की full form क्या है? एनसीसी की full form है नेशनल कैडेट कोर। एनसीसी को हम हिंदी में राष्ट्रीय कैडेट कोर कहते हैं, जो स्कूलों और कॉलेजों के छात्रों को बुनियादी सैन्य प्रशिक्षण प्रदान करता है। इसमें सेना, नौसेना और वायुसेना शामिल हैं। नंबर सिक्स, एमएलए का full form क्या है? एमएलए का full form है member of legislative assembly. MLA को हम हिंदी में विधानसभा सदस्य कहते हैं। एमएलए को हिंदी में विधायक भी कहते हैं। नंबर सात, बीएसएफ की full form क्या है? बीएसएफ की full form है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। बीएसएफ को हम हिंदी में सीमा सुरक्षा बल कहते हैं। बीएसएफ का मुख्य काम भारत की शांति के दौरान भूमि सीमा की रक्षा करना है और आपराधिक अपराधों को रोकना है। आज के समय में बीएसएफ दुनिया की सबसे बड़ी सीमा रक्षक फोर्स है। नंबर आठ, सीबीआई की full form क्या है? सीबीआई की full form है सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन। सीबीआई को हम हिंदी में केंद्रीय जांच एजेंसी कहते हैं।
सीबीआई भारत की सबसे बड़ी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, जो भारत के बड़े बड़े मामलों की गहराई से जांच करती है और गृह मंत्रालय को रिपोर्ट देती है। नंबर नौ, सीईओ का full form क्या है? सीईओ का full form है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। सीईओ को हम हिंदी में मुख्य कार्यकारी अधिकारी भी कहते हैं। सीईओ एक कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन का मुख्य अधिकारी होता है, यानी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन में होने वाले प्रत्येक काम की जिम्मेदारी सीईओ की होती है। नंबर दस, सीआईडी का full form क्या है? सीआईडी का full form है क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट। सीआईडी को हम हिंदी में अपराध जांच विभाग कहते हैं। यह भारतीय राज्य पुलिस की जांच और खुफिया शाखा है। यह पुलिस संगठन की सबसे महत्वपूर्ण इकाइयों में से एक है और इनका नेतृत्व एडीजीपी करता है। नंबर ग्यारह, एसडीएम का full form क्या है? एसडीएम का full form है सब डिविजनल मजिस्ट्रेट। एसडीएम को हम हिंदी में उप प्रभागीय न्यायाधीश कहते हैं। सभी जिले में एक उप प्रभागीय न्यायाधीश होता है, अर्थात एसडीएम होता है, जो जिले के सभी जमीन व्यापार पर देखरेख करता है। नंबर बारह, आईपीएस की full form क्या है? आईपीएस की full form है इंडियन पुलिस सर्विस। आईपीएस को हिंदी में भारतीय पुलिस सेवा कहते हैं। आईपीएस का कार्य लॉ सिस्टम के लिए दिशा निर्देश, कानून व्यवस्था और अपराध को कंट्रोल करने के लिए इसका गठन किया गया है। नंबर तेरह, एडीजीपी का full form क्या है? एडीजीपी का full form है additional director general of police. ADGP को हम हिंदी में अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक कहते हैं। एडीजीपी भारतीय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में तीन सितारा रैंक के पुलिस अधिकारी हैं। नंबर चौदह, आर्मी की full form क्या है? आर्मी की full form है alert regular mobility young. Army एक ऑर्गेनाइज्ड मिलिट्री होती है जो अपने देश की रक्षा करने के लिए भूमि पर लड़ती है। कई देशों में सेना को आधिकारिक तौर पर भूमि सेना भी कहा जाता है। नंबर पंद्रह, डीआईजी की full form क्या है? डीआईजी की full form है deputy inspector general of police. DIG को हम हिंदी में पुलिस उप महानिरीक्षक कहते हैं। डीआईजी भारत में एक उच्च श्रेणी के वरिष्ठ पुलिस अधिकारी होता है। डीआईजी पुलिस के डिप्यूटी इंस्पेक्टर जनरल के जिम्मेदार पद को दर्शाता है।
तो दोस्तों, ये थे full form. हम आशा करते हैं कि आपको हमारे द्वारा बताई गई full forms ज़रूर पसंद आई होंगी। तो चलिए video को एक लाइक ज़रूर कर दें। ऐसी और नॉलेज वाली video देखना चाहते हैं तो आप हमारे channel को subscribe कर सकते हैं। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको english में लिखना पढ़ना नहीं आता है और आप लिखना पढ़ना सीखना चाहते हैं तो आप हमारे channel पर जाइए। channel के प्लेलिस्ट पर ऊपर प्लेलिस्ट लिखा हुआ होगा, उस पर क्लिक कीजिए। फिर उसके बाद सारे प्लेलिस्ट खुल जाएंगे और ऊपर से जो तीसरे नंबर पर है जहाँ पर लिखा है english में लिखना पढ़ना सीखे, उस प्लेलिस्ट को क्लिक कीजिए। सारे वीडियोज आ जाएंगे। यहाँ पर सात video हैं। इन सातों वीडियोज़ को देखने के बाद आपको english में लिखना पढ़ना ज़रूर आ जाएगा।